बहुत बहुत नमस्कार दर्शकों, आपको भी Guru Purnima की बहुत बहुत बधाई। सच में ही जैसे ही Guru Purnima का त्यौहार आता है तो रोमांचित हो उठते हैं, क्योंकि guru ही वो शक्ति है जो आपको पहचानती है। guru ही वो जौहरी है जो आपके अंदर छिपे हुए हीरे को बाहर निकालता है। और मैं तो ऐसा भी कहूँगा, guru ही वो शक्ति है जो पत्थर को भी हीरा बना देता है। guru वो शक्ति है जो आपको पूर्ण बनाता है। और सबसे पहली guru हमारी माता हैं, हमारे पिता हैं, फिर हमारे टीचर्स हैं, उन सबको प्रणाम जिनसे हमने जो कुछ भी सीखा। अगर कोई भी बच्चा माता पिता की रिस्पेक्ट नहीं कर रहा तो उसके लिए दोषी बच्चा नहीं है, दोषी माता पिता हैं।
अच्छा, ऐसा क्यों कहेंगे आपके माता पिता ही दोषी हैं?
आप देखें, जो बच्चे हैं, आप उनको लाख लेक्चर देते रहो, बेटा झूठ मत बोलो, बेटा शराब मत पियो, बेटा गैम्बलिंग मत करो। अगर आप ही एवरी वीकेंड को अटलांटिक सिटी जाते हो, आप ही रोज़ शाम के टाइम में सोचते हो कि ड्रिंक के बिना हमारा गुजारा नहीं होगा, बच्चे को कहते हो बेटा तुम स्टडी करो, और आप 7 बजे से 12 बजे तक टीवी देखते हो, बच्चा आपकी बात मानेगा?
हम्म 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 जी जी, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप ये।
बच्चे हमारे वही करते हैं जो हम करते हैं। बच्चे हमारे कहना नहीं मानते और बहुत बड़ी विडंबना, बड़े कष्ट के साथ कहना पड़ता है। हम अपने धर्म में भी थ्योरिकल ज़्यादा हो गए, बातें ज़्यादा करने लगे, प्रैक्टिकल कम हो गया।
जी
जैसे इंफॉर्मेशन में और ज्ञान में बहुत बड़ा फर्क है।
जी जी।
इंफॉर्मेशन हमें किसी भी चीज़ की हो सकती है, ज्ञान तब होगा जब उसका हमें प्रैक्टिकल रूप से प्रयोग करेंगे। तो आप इस बात को प्रयोग करके देखें, जो बच्चों को क्या करवाना चाहते हो बच्चों से, वो खुद करना शुरू कर दें तो निश्चित रूप से बच्चे उसी स्थिति में आ जाएंगे। इस Guru Purnima को व्यास पूर्णिमा भी कहते हैं।
हम्म
तो इसका आरंभ ऋषि व्यास जी से हुआ।
जी।
कोई कहते हैं कि ऋषि व्यास का जन्म इसी दिन हुआ, कोई कहते हैं कि इस दिन उनको guru का ज्ञान हुआ। ब्रह्मा जी के पुत्र थे, आप जानते ऋषि व्यास जी।
जी जी।
उन्होंने हमारे धार्मिक धर्म के ग्रंथों को एक जगह में संजोग करके रखा।
जी।
आज देखिए, अगर ग्रंथों का संकलन नहीं होता ग्रंथों का, पुराणों का कहीं पे संकलन नहीं होता तो आज बिल्कुल धर्म समाप्त हो जाता।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ऋषि व्यास जी का जन्म आषाढ़ पूर्णिमा को हुआ, उसी से ही व्यास पूर्णिमा के नाम से जुड़ती गई, guru purnima के नाम से जुड़ती गई। और मैं तो ऐसा कहूँगा कि स्वयं भगवान ने, ब्रह्मा जी ने, विष्णु जी ने, महेश जी ने इनको guru नियुक्त किया। तो उसके बाद जो guru परंपरा शुरू हुई और चलती गई चलती गई, उसके पश्चात तो कितनी और चीज़ें भी इसके साथ साथ जुड़ती गई।
जी जी
guru शाब्दिक अर्थ तो ठीक है, अंधेरे से रोशनी की ओर ले जाने वाला, रात्रि से सुबह की ओर ले जाने वाला। भाव है guru जैसा कोई नहीं विकास जी।
जी जी।
आप सोचें, एक बच्चा कुछ भी नहीं जानता, उसको पाठशाला में जाता है, स्कूल में जाता है और साल बाद कुछ, 2 साल बाद कुछ, 10 साल बाद कुछ, 20 साल बाद कुछ, 25 साल बाद वो बड़ी बड़ी सर्जरी कर रहा होता है, बड़ी बड़ी बिल्डिंग बना रहा होता है, बड़ा बड़ा इंजीनियर बन गया होता है, कभी कभी देश का निर्माता बन गया होता है।
जी जी।
तो कहीं ना कहीं उसकी शुरुआत guru से हुई, उसकी पहली माँ guru थी। इसके बारे कहना बहुत कठिन है कि अच्छे guru की पहचान क्या है,
हम्म हम्म
क्योंकि guru इतना विशाल है, इतना विराट है कि उसको शब्दों में बांधा नहीं जा सकता, उसकी कोई लिमिटेशन नहीं है।
हम्म।
और उसकी लिमिटेशन जो इतना विशाल विराट है, उसकी लिमिटेशन की ही नहीं जा सकती।
जी जी।
कभी कोई व्यक्ति बहुत साधारण सा दिखता है, सिंपल सा दिखता है, पर जब उसकी शक्तियों के साथ आपका इंट्रोडक्शन होता है, लगता है यार कितना बड़ा आदमी है।
जी
कभी कभी आप फ्लाइट में जाते हो, बैठ जहाँ कहीं ट्रेन में जाते हो, कहीं कहीं फंक्शन में जाते हो, आपके साथ कोई बैठा होता है। अभी तो ये साइंस की बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी की मेहरबानी है कि कुछ पता चल जाता है, तो अदरवाइज कोई बैठा रहे तो नहीं पता चल सकता।
जी जी। जी।
तो जो आपके सच्चे guru हैं, अच्छे guru हैं, वो आपको स्वयं पहचान लेते हैं। तो कहीं ना कहीं ऐसी स्थितियों में धोखा भी हो सकता है, पर अगर पॉजिटिव सोचेंगे तो कहीं भी जाएंगे कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा।
जी जी।
और guru से बनाने से पहले मैं कहूँगा कि आपको 100 टाइम सोचना चाहिए, 200 टाइम सोचना चाहिए। जब आप guru के चरणों में समर्पित हो गए तो फिर आपको शंका को छोड़ देना चाहिए।
हम्म।
अगर आपके मन में शंका रहेगी तो आप कुछ पा नहीं पाएंगे बेटा। दर्शकों आपसे भी प्रार्थना करता हूँ, guru ना बनाएं कोई बात नहीं, बनाने से पहले कितनी बार सोचें कोई बात नहीं। पंजाबी में एक कहावत है, पानी पीजिए शान के, guru कीजिए जान के।
अरे वाह।
तो जो भी बात है, guru के चरणों में जाएं, उनके चरणों में सीखें। पर guru एक बहुत बड़े डॉक्टर की तरह है।
जी जी।
जैसे guru का व्यवहार सबके साथ एक जैसा नहीं हो सकता।
हम्म हम्म।
एक बात आप सोच के चलें, हम जब जाते हैं तो हम कहते हैं guru का व्यवहार सबके साथ एक जैसा हो, नहीं, कभी नहीं हो सकता।
जी जी जी।
और ऐसी स्थिति है जैसे एक मेडिकल स्टोर है, बहुत बड़ी मेडिसिन है वहाँ पे, तो आपको सर दर्द हो रहा है तो आप कहते हो इंडिया में तो आप केमिस्ट से दवाई ले लेते हो, जहाँ जाके नहीं ले सकते, प्राइमरी में ले लेते हो, एडविल ले लो, टाइनॉल ले लो, कुछ और ले लो, ज़्यादा हो रहा है तो डॉक्टर की लिखी दवाई से होगा, और डॉक्टर भी आपको जो दवाई चाहिए वही देगा।
जी जी। जी। जी।
तो guru भी पहले आपको समझाएगा। देखें, जैसे मंत्र की बात आ जाती है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन पूछ लिया आपने, मुझे जितना नॉलेज है।
जी। हम्म। जी प्लीज़।
जब तक आप प्योर नहीं होंगे
हम्म।
तब तक आप मंत्र जाप नहीं कर सकते, क्योंकि मंत्र जाप करने से आपकी एनर्जी बढ़ेगी, आपकी शक्तियां बढ़ेंगी।
जी।
अगर बेटा कहीं ना कहीं आप ड्रग लेते हो फॉर एग्जाम्पल, तो मंत्र जाप जैसे जैसे करना चाहोगे वो आपकी क्वालिटी बढ़ने लगेगी।
हम्म।
तो guru पहले आपको क्लियर करेगा कि इसके अंदर कोई डिसक्वालिटी तो नहीं है, जो व्यक्ति प्योर है, फिर आपको मंत्र देगा, फिर साधना देगा।
जी जी
किसी को बोलेगा तुम नाभि चक्र से ध्यान शुरू करो, किसी को बोलेगा हार्ट चक्रा से करो, किसी को बोलेगा कंठ चक्रा से करो, किसी को बोलेगा ऊंचे स्वर में जाप करो, किसी को बोलेगा नीचे के स्वर में जाप करो, किसी को बोलेगा जूतों की सेवा करो, किसी को बोलेगा लंगर की सेवा करो, किसी को बोलेगा हॉस्पिटल में सेवा करो।
जी जी। जी।
गांधी साहब, सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद, आपने बहुत महान महान हस्तियों का जिक्र किया। एक बात मैं प्रार्थना करूंगा, विवेकानंद जी ने श्री रामकृष्ण परमहंस देव को guru नहीं बनाया, श्री रामकृष्ण परमहंस देव ने विवेकानंद जी को अपना शिष्य बनाया।
हम्म हम्म।
विवेकानंद जी बहुत विद्वान थे, आप सब जानते हैं। जब वो स्टूडेंट थे तो बहुत आलोचक थे, उनकी तर्क में वितर्क में बहुत रुचि थी और वो स्वामी रामकृष्ण परमहंस देव के पास भी ऐसे तर्क वितर्क करके पहुंच गए, क्वेश्चन आंसर करते करते पहुंच गए। ये बहुत लंबी बात है, संक्षिप्त में करनी पड़ेगी।
जी जी जी।
जैसे वो पहुंचते हैं, भीड़ भीड़ बैठी हुई है, 200-400 500 हजार लोग होंगे जो मैंने पढ़ा है। और मैं आदरणीय स्वामी रामकृष्ण परमहंस देव को भी अपना परम guru मानता हूँ। अगर आपने माँ की साधना करनी है, माँ की भक्ति करनी है, माँ की शक्ति पानी है, तो स्वामी रामकृष्ण परमहंस देव को जरूर पढ़ें। वो ऐसे संत हुए हैं कि माँ को पहले खाना खाने का भोग लगाने से पहले खुद खाना खाते थे, फिर माँ को खाना खिलाते थे। किसी ने कहा कि ऐसा क्यों करते हो, कहते कहीं खाने में जहर ना मिला हो। वो ऐसी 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 कहाँ संत होंगे। और उन्होंने स्वामी विवेकानंद जी को पैदा किया, जिसकी वजह से आज पूरे वर्ल्ड में हिंदू धर्म का बहुत मान सम्मान है।
जी।
आज स्वामी विवेकानंद जी का ही आशीर्वाद है, उनका किया हुआ परिश्रम है, उनका दिया हुआ ज्ञान है कि जो आज अमेरिका में भी हिंदुइज्म का, भारतीयता का, भारतीय संस्कारों को इतनी इज्जत दी जाती है। तो जैसे भीड़ में नरेंद्र कुमार जी पहुंचते हैं तो स्वामी रामकृष्ण परमहंस देव बुलाते हैं, बोले आओ नरेंद्र। जब नरेंद्र को बुलाते हैं 50% उनको लगता है कि क्या हो गया जी। फिर वो ऊपर बैठे होते हैं, वो नीचे होते हैं, तो उनका अपना पांव उनके हृदय चक्र पे रखते हैं। जैसे हृदय चक्र में वो पांव रखते हैं तो स्वामी नरेंद्र जी उसी टाइम स्वामी विवेकानंद जी हो जाते हैं। जब उनको होश आती है तो उनकी आंख में आंसू होते हैं, तो बोले तू विवेकानंद है, तू विवेक देगा लोगों को, तू ज्ञान बांटेगा लोगों को, तू पूरे हमारी ये भारतीय संस्कृति का सूर्य होगा। और आप देखो बहुत कम उम्र जिए स्वामी विवेकानंद जी, पर पूरे विश्व में वो सूर्या की भांति चमक करके गए। जहाँ ऐसा कहूँ कि जो स्वामी रामकृष्ण परमहंस देव के अंदर भरी थी बातें, वो तो कहीं गए नहीं, वो सारा का सारा प्रकाश करके गए।
जी।
और उसके बाद स्वामी विवेकानंद जी वहीं के वहीं होके रह गए, कहीं नहीं गए। पहला सवाल था नैना जी का कि शरणागत कैसे हुआ जाए।
जी जी।
तो शरणागत होने के लिए 100% हमें सरेंडर होना पड़ेगा, इसका भाव है शरणागत।
जी।
जैसे आप जंप लगाना चाहते हैं, आप छलांग लगाना चाहते हैं, तो आप एक पाँव, मैं आपको कह दूं विकास, आप वहाँ guru के पास जा रहे हो, आपको जाना है guru के पास, पर एक ध्यान रखना, पूर्ण विश्वास नहीं करना, थोड़ा ख्याल रखना, तो आप कभी भी शरणागत नहीं हो पाएंगे।
हम्म
जैसे एग्जाम्पल कि आपको छलांग लगानी है तो आपको एक पाँव मैं कहूँ नहीं उठाओ, एक उठा लो तो पूरी ज़िंदगी छलांग नहीं लग पाएगी।
हम्म जी जी
तो guru को शरणागत होना, guru बनाने से पहले 100 बार सोचें, पर जब शरणागत होना तो पूर्ण रूप से फिर सरेंडर हो जाना, पूर्ण रूप से उनकी बात को सुनना, पूर्ण रूप से उसकी बात को मानना। और दूसरी बात, जो भी guru हैं जो करते हैं उनकी ओर नहीं जाना, क्योंकि guru का व्यवहार सबके लिए अलग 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 हो सकता है। तो guru जो कहते हैं वो करना, क्योंकि guru आपको वो ही कहेंगे जो उनको पता है कि आपको क्या करना चाहिए। guru की दक्षिणा क्या हो, तो जो वो आपकी एक अपने अंदर की श्रद्धा की भावना की बात है। एक व्यक्ति $200 रोज कमाता है और एक व्यक्ति $2000 रोज कमाता है, दोनों का देने का ढंग अलग होगा। पर उससे भी पहले आप guru को अपना मन दें, आप guru के सामने प्रॉमिस करें कि मैं उनकी आज्ञा का पूर्ण रूप से पालन करूंगा। और उससे भी पहले की बात है, guru के पास जाना दूर की बात है, पहले अपने माता पिता के प्रति समर्पित हों, अपने माँ के प्रति समर्पित हों, पिता के प्रति समर्पित हों, अपने पति के प्रति समर्पित हों, अपनी पत्नी के प्रति समर्पित हों, अपने बच्चों के प्रति समर्पित हों, जो हमारे गरीब रिश्तेदार हैं उनके प्रति समर्पित हों। मैं एक कड़वी बात ही कहना चाहूँगा, मैंने ऐसी स्थिति देखी है, गुरुओं के लिए मेरी बेटियां बहनें 10-10 चीज़ों की थाली परोस के खाने के लिए ले आएंगी, अपने हस्बैंड के लिए, अपने सास के लिए, अपने ससुर के लिए, अपने माता के लिए, अपने पिता के लिए ऐसा नहीं करेंगी वो। तो आप कितना भी guru को समर्पित हो जाएं, कितनी भी उनको दक्षिणा दे दें, कुछ भी कर दें, कभी भी आपके ऊपर कृपा नहीं होने वाली।
जी जी।
आप guru के चरणों में हो, guru आपके कोई भी हो सकते हैं, उनको पूरी तरह समर्पित हो तो आपको किसी की जरूरत नहीं है। आपको guru गाइड करेंगे। आप अपनी किस्मत के विधाता हो, अपनी ज़िंदगी के मालिक हो, आप क्रिएटिव हो, आप लिख सकते हो अपनी किस्मत को, आप जो जो चाहते हो कर सकते हो, जो आपके गोल हैं उसको पा सकते हो। उस परमात्मा ने, उस ईश्वर ने, उस माता रानी ने आपको पूर्ण करके भेजा है और साथ में उसने कहा है बेटा थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो guru चरणों में चले जाना। तो अपने अपने guru चरणों में लग जाएं।
और कहीं गलती हुई है तो अपने गुरु महाराज से क्षमा मांग लें, दोबारा उनके चरणों में चले जाएं, guru आपको गले लगा लेंगे। एक महाकाली जी का मंत्र है, उस मंत्र को एवरी डे 5 मिनट के लिए करें, क्लीम कालिकाय नमः।
जी।
इस मंत्र से आपकी सब नेगेटिविटीज निकल जाएंगी।